Hi everyone, welcome back to my channel, my name is Anil और आज से हम Livewire की एक new tutorial series start करने वाले हैं और यह उसकी introduction वीडियो है, आने वाली वीडियो इसके अंदर उसका code करेंगे completely एक project भी बनाएंगे और उसका installation और सब देखेंगे, इसके अंदर देखते हैं कि Livewire actually होता क्या है एक इसका introduction part है theoretical तो सबसे पहला question ही आता है कि Livewire होता क्या है देखें यह एक full stack framework है जो Laravel के साथ में use होता है आप इसको अलग से use नहीं कर सकते हो कि मैंने Livewire install करा और उसको मैंने use करना start कर दिया यह Laravel के अंदर use होता है आपको पता है कि Laravel PHP का framework है और यह basically back-end framework है फुल stack अपने आप में बन जाएगा, full stack framework बन जाएगा तो अगर आप यह सोच रहे होंगे कि क्या अच्छा तो अब मुझे दो दो चीज़े सीखनी पड़ेंगी नहीं जो लाइव वायर होता है वो बहुत ही light weight और easy होता है जो most of the syntax होता है और जो pattern होता है structure अगरा तो वो सारक सारा Laravel से adapt करता है बहुत जादा आपको इसमें महनत करने की जरूतनी है बहुत कम ही timing लगने वाला है और यह single page application होता है without JavaScript देखो आपको इसमें JavaScript लिखनी नहीं पड़ेगी और यह single page application मतलब कि जैसे ही आप कुछ भी event करोगे तो यह reload नहीं करेगा आपके application को जैसे कि react और angular और view के अंदर होता है एक ही page के ओपर चलता है कुछ भी reload नहीं होता तो इसी तरीके से यह भी आपको reload नहीं करेगा कुछ भी data reload नहीं करेगा और आपको एक जोर सही चीज है कि JavaScript भी आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है इसके लिए there is no use of the JavaScript here यह अपने आप में use करता है बट आपके लिए कुछ भी JavaScript में लिखने की जरूरत नहीं है अपने आप में जैसे आप कुछ भी काम करते हो उसका एक छोड़ा सा JS generate कर लेता है अपने आप में compile के लिए ठीक है और आपको पता भी नहीं चलता है वो कहां generate करता है और उसकी help से वो backend के लिए Ajax request भी है सारी की सारी Ajax आपको पता हुआ कि जब हम हमारा page reload नहीं होता तो उसके लिए Ajax use करते है ठीक है और उसके बाद में कैसे थोड़ी सी history देख रहे हैं बहुत पुराना है नहीं है अब भी जो इसका current version है 1.0.14 है ठीक है तो देख सकते हो अल्राइट तो यह भी actually initial phase में है और मेरे साथ में यह बहुत ही अच्छी compatibility है लारावल के साथ में जैसे कि कहते हैं इसके बाद में actually इसको use करते कैसे हैं कर तीन चाश टैब में आपको बता हूँ आप देखो आपने लारावल इंस्टॉल करा उसके अंदर आपको इंस्टॉल करने लाइव वेर पैकेज ठीक है और उसके हाथ में कुछ command होती है जैसे कि हम model component अगार को generate करने के लारावल में command यूज करते थे ना तो इसके अंदर भी आप कुछ-कुछ फैसी command यूज कर सकते हो बहुत ही सिम्पल है और जैसे command करेंगे तो इसके according वह component या फिर जो भी हम उस पर काम करना चाते है और उसके बाद में हम उसको यूज कर लेंगे बहुत ही सिम्पल है और इस सीरीज में क्या करने वाले हैं वैसे तो बहुत कुछ सीखने वाले हैं बट यह मैं आपको basic बता रहा हूँ सबसे पहले है कि हम start कैसे करेंगे आने वाले वीडियो के अंदर हम लेहेंगे कि हम इसक इसके बाद में हमें कुछ इसके अपने आपकी भी components होते हैं component कैसे बनाते हैं इसको render कैसे करते हैं कुछ actions है events होते हैं इसके अंदर तो even click event वगारा भी होते हैं वो भी देखने हैं फिर इसका life cycle method होता है फिर इसकी validations हैं गी pagination और इसकी UI का भी पार्ट होता है बहुत सारा और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं सारी की सारी चीज़ें देखने वाले हैं all right so यह था introduction अगर कुछ आपी query हो तो comment box में पूछ सकते हो video को like कर देना चैनल को subscribe कर लेना प्लीज क्योंकि मैं बहुत सारी भी live wire के ओपर भी वीडियो देखने माला हूँ अदरवाइस मैं वैसी वीडियो भी बनाता रहता हूँ जावास्क्रिप के ऊपर भी और PHP के ऊपर भी so thanks for watching this video चैनल को subscribe करना मत बूलेगा बाइबाई take care